Nishatbagh में है और ये जगह इतना खूबसूरत है, फूल नहीं है, पत्ते नहीं है, कुछ नहीं है, फिर भी इतना खूबसूरत है कि बता नहीं सकती। सच में अमेजिंग है। लोग कम है इसलिए ज़्यादा शांत भी लग रहा है और चिड़िया तो मतलब बहुत सारे हैं और सामने है dallake.
kashmir में आपको जो चार पांच प्रोमिनेंट mughalgarden देखने को मिलेंगे ना, उनमें से एक है nishatbagh. निशात मतलब जॉय, गार्डन ऑफ जॉय, और वो ये सचमुच गार्डन ऑफ जॉय है। मुझे लगता है कभी-कभी कि मैं सच में बहुत लकी हूँ, ताकि मैं जब भी कहीं जगह पे जाती हूँ ना, कुछ यूनिक व्यू देखने को मिल जाता है।
है निशात गार्डन के सामने, पीछे है dallake. यहाँ पर एडल्ट के लिए टिकट है ट्वेंटी फोर रुपीज़ और बच्चों का ट्वेल्व रुपीज़।
ये जो गार्डन है ना, यहाँ पर 12 terraces है। जैसे कि अभी ना एक टेरेस पे हम जा रहे हैं जो ग्राउंड से ऊपर फ्लोर के लिए जाने के लिए ना, ये वाला पहला है, ये एक टेरेस है। फिर स्टेप से होके जब तक आपको पहाड़ दिख रहा है ना, वहाँ तक 12 टेरेस एरिया है और पूरा पहाड़ के ऊपर से एक झरना बहती आ रही है जिसके दोनों साइड में गार्डन है। इसको बनाया था आसफ खान ने 1633 में, जो थे नूरजहां जो है उनकी बड़े भाई। ये टूर मेरा विंटर का था, पर तब स्नोफॉल नहीं हो रहा था, फिर भी मैं लकी रही इसलिए कि जब हम जाकर वहाँ पर पहुँचे ना तो सूर्यास्त का टाइम था और जो सूरज की जो सनसेट वाला टाइम का जो गोल्डन रेज है ना, वो हर जगह पे बिखर के इतना खूबसूरत लग रहा था कि सब कुछ गोल्डन गोल्डन दिख रहे हैं। देख रहे हैं ना, फूल भी नहीं है, घास भी नहीं है, नीचे कुछ भी नहीं है, फिर भी बहुत खूबसूरत था। मतलब ऐस इतना खूबसूरत था कि मेरे दिमाग में उसका जो मेमोरी है ना, वो पूरा छप गया है। मतलब ज़िंदगी की आखिरी मोमेंट तक वो याद रहेगा। इतना पुराना आर्किटेक्चर है वो, फिर पर्शियन आर्किटेक्चर है और इतना सुंदर है, इतना प्लानिंग के साथ बनाया गया है ना, मैं बता नहीं सकती। अगर आप समर में जाएंगे ना, आपको चारों तरफ गार्डन में हंसते खिलते हुए फूल दिखेंगे। ये जो स्ट्रीम लाइन साइड में दिख रहा है वहाँ पर पानी दिखेगा और वहाँ पर आपका रिफ्लेक्शन दिखेगा, आसमान का रिफ्लेक्शन दिखेगा, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। यहाँ पर अगर आप कश्मीरी ड्रेस पहनकर फोटो खिंचवाना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। कुछ ना होते हुए भी ये जगह इतना खूबसूरत लग रहा था कि तभी एक रियलाइजेशन हुआ मेरा कि ज़िंदगी में हर सिचुएशन में, हर इंसान में, हमारे चारों तरफ हर वक्त कुछ ना कुछ खास बात होता है, शायद हम देख नहीं पाते हैं। छोटा सा बात होता है जो पूरा सिचुएशन को बदल देता है, जैसा कि सूरज की किरणें। क्या कहते हैं आप?